Hello everyone, welcome to the online study channel. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 5 EVS का chapter number 13 a shelter so high का Part 2. अभी तक आप लोगों ने Part 1 नहीं पढ़ा तो ऊपर वाले आई लिंक बटन से Part 1 पढ़ लीजिए। तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, people living on top of the world. लोग इतनी ऊंचाई पर कैसे रहते हैं इसके बारे में हम लोग जानते हैं। अब उसका समय आ गया था ऊंचाई वाले जगहों पर जाने का। लोनर और वो टेढ़े मेढ़े और पथरीले रास्ते से होते हुए जा रहे थे और बहुत जग, और बहुत सारे जगहों पर तो रोड्स भी नहीं थे। उसके लिए काफ़ी मुश्किल भरा समय था। इस पथरीले रास्ते से होते हुए चैंगथैंग वो जा रहे थे, उसकी ऊंचाई लगभग 5000 मीटर थी। उतनी ऊंचाई पर उसे सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही थी, जिस वजह से उसे हेडेक, सिर दर्द और कमजोरी महसूस हो रही थी। तब जाकर उसे उस जगह पर धीरे धीरे सांस लेने की आदत हो गई थी। उस जगह पर एक भी इंसान नज़र नहीं आ रहा था और ना ही कोई पेट्रोल पंप, ना ही कोई मैकेनिक, सिर्फ साफ बादल और खूबसूरत झील नज़र आ रहे थे। कई दिन और रात गुजरने के बाद लोनर और वो आगे बढ़े तो उसने ये देखा कि समतल घास वाले मैदान में बहुत सारे भेड़ और बकरी चर रहे थे। ग्रेजिंग का मतलब होता है चरना। कुछ दूरी पे उसने कुछ टेंट्स देखे। वो ये सोच रहे थे कि कौन लोग वहाँ रहते हैं और वो वहाँ क्या कर रहे हैं। तो यहाँ पर 5 क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को पहले देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि आप कितनी ऊंचाई पर रहते हैं। तो इसके आंसर जो है आप लोग अपने अकॉर्डिंग ही लिखिएगा। जो लोग जितनी ऊंचाई पर रहते हैं वो लोग उसी के अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। आप लोग जहाँ पे भी रहते हैं आप लोग उस प्लेस को यहाँ पर लिखिएगा और जितनी ऊंचाई पे रहता है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इस तरह से आप लोग आंसर को लिख सकते हैं। जैसे it is situated at height of two hundred twenty metres above the sea level. समुद्र से 220 मीटर की ऊंचाई पर ये जगह है दिल्ली, ठीक है। इस तरह से आप लोग अपने अकॉर्डिंग ही आंसर लिखिएगा। सेकंड क्वेश्चन ये कि गौरव जानी ने क्यों कहा कि ये जो प्लेस है ये बहुत ही ऊंचा है और यहाँ नॉर्मली सांस लेने में बहुत ही तकलीफ हो रही है, सामान्यतः सांस लेने में बहुत ही तकलीफ हो रही है। तो इसके आंसर ये होंगे कि जैसे जैसे हम लोग ऊंचाई पर जाते हैं तो हवा जो है वो काफ़ी थिनर हो जाती है, पतली हो जाती है और ऑक्सीजन का जो लेवल हो जाता है वो काफ़ी कम हो जाता है एयर में। इसलिए क्या होता है, सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है और ऊंचाई वाले जगह पे बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है सांस लेने में, ठीक है, ऊंचाई वाले एल्टीट्यूड वाले इलाकों, तो ऊंचाई वाले जगहों पर सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होती है। तो इस तरह से आप लोगों को आंसर लिखना था। थर्ड क्वेश्चन ये था कि क्या आप कभी भी कोई हिली प्लेस पे गए हैं, ऊंचाई वाले जगहों पर गए हैं, पहाड़ों वाले इलाकों में गए हैं और कहाँ गए हैं। आप लोग इसके आंसर भी अपने अकॉर्डिंग ही लिखिएगा। बाय the way इस तरह एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग लिख सकते हैं, yes I have been to Kullu which is a hilly place. हाँ मैं कुल्लू गया था जो काफ़ी ऊंचाई वाला जगह था। और आपको ये बताना है कि उसकी ऊंचाई कितनी थी और आपको ये बताना है कि जब आप उस ऊंचाई पर गए थे तो क्या आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। तो इसके आंसर आप लोग बोल सकते हैं कि अगर जैसे आप लोग इस तरह लिख सकते हैं, जैसे कुल्लू जो है समुद्र के लेवल से 2000 मीटर ऊंचा है, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, जब इतना ऊंचा होगा तो सांस लेने में तकलीफ तो होगी ही। और इस क्वेश्चन के भी आंसर आप लोग अपने अकॉर्डिंग ही लिखिएगा कि अगला क्वेश्चन आपको ये बताना है क्या आप हाईएस्ट प्लेस पर गए हैं, अगर गए हैं तो आप लोग लिख सकते हैं। इस तरह एग्जांपल के तौर पे भी आप लोगों को लिखना होगा, the highest place I have been to is Rohtang Pass. हाँ, मैं रोहतांग पास गया था जो समुद्र के लेवल से 4000 मीटर ऊंचाई पर स्थित था। द चैंगपा, वो एक नामग्याल से मिला जो चैंगपा के बारे में जानते थे, एक ऐसी जनजाति जो पहाड़ों पर रहती थी। ट्राइब का मतलब होता है जनजाति। चैंगपा जनजाति में सिर्फ 5000 लोग थे। चैंगपा जनजाति भेड़ों और बकरियों के साथ ही नजर आते हैं। उन्हें जानवरों से हर चीज़ मिल जाया करती थी। जो भी चीज़ उन्हें चाहिए, जैसे दूध, मीट, टेंट के लिए स्किन, चमड़ा और कोट, स्वेटर के लिए ऊन मिल जाया करता था। उनके लिए बकरी, जानवर, यही सब जीवन यापन चलाने का एक जरिया था। जिस परिवार में ज़्यादा जानवर होते वो उतना ही अमीर माना जाता। उन लोगों को जानवरों से ऊन प्राप्त होता था, जिससे वो दुनिया का सबसे प्रसिद्ध पश्मीना ऊन बनाया करते थे। चैंगपा जनजाति अपने भेड़ों को बहुत ठंड वाले जगह पर चराया करते थे, जिससे उन्हें सॉफ्टर हेयर, मुलायम फर मिले। वे लोग पहाड़ों के सबसे ऊंचे वाले जगहों पर रहा करते थे, जहां पर रहना बहुत कठिन है। उनकी यही ज़िंदगी थी और जीवन यापन का एक जरिया था। वो अपने मोटरसाइकिल पर बहुत ही कम सामान ले जा रहे थे, लेकिन चैंगपास अपने सारे सामानों को घोड़े और याक्स पर ले जा रहे थे। चैंगपास को अपने सारे सामानों को पैक करने में दो या आधे घंटे का वक्त लगा और वो आगे बढ़ गए। बहुत ही कम समय में चैंगपास जनजाति अपने टेंट को लगा दिए और, और सारे सामानों को खोलकर अपने घर को रेडी कर लिए। नामग्याल ने बोला, आपका बहुत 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 स्वागत है हमारे घर में। उसे एक बड़े से कोन शेप्ड कोन के आकार के टेंट में ले गया। वे लोग उस टेंट को रेबो कहते थे। याक याक के बालों को स्ट्रिप्स बनाने के लिए बुना जाता है जो एक साथ सिले होते हैं। उसने देखा जो स्ट्रिप्स है पूरी तरह से टाइट थे, जो नौ स्टिक्स के साथ जुड़े थे। ग्राउंड का मतलब ज़मीन जो था वो दो फीट गहरा गड्ढा किया हुआ था। ग्राउंड जो ज़मीन जो था वो दो फीट गहरा गड्ढा किया हुआ था। तब उसके ऊपर ऊंचाई पर टेंट गाड़ा हुआ था। जैसे ही वो टेंट के अंदर गया उसे ये रियलाइज्ड एहसास हुआ कि वो उस टेंट के अंदर खड़ा रह सकता है। वह टेंट उस टेंट की तरह नहीं था। उसने ये देखा कि रेबो जो है उसके मुंबई वाले फ्लैट की तरह ही बड़ा था। उसमें दो लकड़ियों उसमें दो लकड़ियों के खंभे लगे हुए थे। बीच में उसमें एक ओपन जगह बनाया गया था जिससे चूल्हा का जो धुआं था वो बाहर निकल जाए बाहर निकल जाए। नामग्याल ने कहा, इस टेंट का डिज़ाइन एक हज़ार साल पुराना है। बहुत ठंड में ये टेंट चैंगपास को बचाता है। ठंड के मौसम में उस जगह पे टेम्परेचर जीरो से नीचे चला जाता है और हवाएं सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। जरा सोचिए, आप एक बस से सफ़र कर रहे हैं और उसकी स्पीड जो है वो सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है।
तो आप एक घंटे में कितने दूर तक पहुंच जाएंगे। रेबो के पास एक जगह है जहां पर शिप और गोट्स को रखा जाता है। चैंगपास उसे लेखा बोलते हैं। चैंगपास उसे लेखा बोलते हैं। लेखा के दीवार पत्थर से बने हुए हैं। हर फैमिली जानवर के ऊपर एक स्पेशल चिन्ह निशान लगा दिया करते थे ताकि वो अपने जानवरों को अच्छे से पहचान सकें और वो और महिलाएं जानवरों को काउंट करके ले जा सकें। तो क्वेश्चन ये है कि चैंगपास चैंगपास के लिए जानवर जो है इम्पोर्टेंट था, महत्वपूर्ण था उनके लिए। क्या आपके पास भी ऐसा कोई जानवर है जो आपकी एक ज़िंदगी का हिस्सा हो? एग्जाम्पल एज ए पेट या फिर एज ए हेल्पर या फार्मिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता हो। तो आपको पांच ऐसे तरीके बताने हैं जिसकी वजह से आपने उस जानवर को रखा है। तो इसके आंसर आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग ही लिखना है। एज एग्जांपल आप लोग इसके आंसर देख सकते हैं। तो I have a pet dog which is an important part of my life. मैंने एक पालतू कुत्ता रखा है जो हम जो मेरी ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। मेरे मैंने एक पालतू कुत्ता रखा है जो मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। और वो पांच तरीके जिस वजह से जो है जानवर हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो ये है कि डॉग जो है हमारे बेस्ट फ्रेंड होते हैं और हमारे घर की क्या करते हैं, रक्षा करते हैं। गाय से हमें दूध मिलता है इसलिए हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है। और बफेलो यानी कि भैंस से भी हमें दूध प्राप्त होता है। और बुलॉक का इस्तेमाल हम लोग क्या चीज़ के लिए करते हैं, फार्मिंग एक्टिविटी करने के लिए करते हैं। और और बैलगाड़ी को खींचने के लिए बुल का इस्तेमाल करते हैं। हॉर्स यानी कि घोड़े का जो इस्तेमाल है वो टमटम जो है आपने देखा है वो उसमें क्या होता है, पीछे एक काट लगा होता है, उसको खींचने का काम कौन करता है, घोड़े करता है। तो इसलिए घोड़ा भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ये पांच तरीके थे जिस वजह से जो जानवर है हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो पश्मीना एक ऐसा शॉल है जो पूरी दुनिया में क्या है, काफ़ी प्रसिद्ध है, प्रचलित है। ये शॉल जो है काफ़ी गर्म रखता है। ये शॉल इतना गर्म रखता है कि ये छः स्वेटर के बराबर होता है। ये काफ़ी पतला होता है फिर भी ये बहुत ही गर्म रखता है। इस पश्मीना शॉल को बनाने के लिए बकरियों के सॉफ्ट फर का इस्तेमाल किया जाता है, बकरियों के सॉफ्ट बालों का इस्तेमाल किया जाता है। और ये काफ़ी ऊंचे वाले जगहों पर पाया जाता है, करीबन 5000 मीटर की ऊंचाई पर। विंटर के समय उस जगह पे टेम्परेचर जो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। वहाँ पर बकरियों के ऊपर जो बाल आते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं, जो खूब ठंड में भी क्या करते हैं वो बचाते हैं उसे। और बकरियों के जो बाल है वो गर्मियों के मौसम में निकाल लिए जाते हैं और वो जो बाल होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं और वो बाल बहुत ही मजबूत भी होते हैं। वो अच्छे बाल का इस्तेमाल करते हैं। उन बकरियों के बालों का इस्तेमाल करके मशीनों के द्वारा या फिर लोगों के द्वारा कश्मीर के लोग क्या करते हैं, शॉल को बनाते हैं हाथों से। ये ये काफ़ी लंबा और काफ़ी मुश्किल भरा प्रक्रिया है।
करीब 250 घंटे के वीविंग करने के बाद एक प्लेन पश्मीना शॉल जो है वो बन, वो बनकर तैयार होता है। यानी कि इस शॉल को बनाने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है और काफ़ी महंगा भी ये शॉल मिलता है और ये काफ़ी गर्म रखने में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। ठीक है, तो हम लोग ने पार्ट 2 में इतने सारे टॉपिक को कवर किया, बाकी के रेस्ट टॉपिक को हम लोग करेंगे पार्ट 3 में कवर। तो हम लोग पढ़ेंगे पार्ट 3 में बाकी के बचे हुए टॉपिक को, जिसमें हम लोग गौरव जानी के रिटर्न जर्नी और श्रीनगर के जर्नी के बारे में जानेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और, और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है Online_Study Channel को तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much for watching. Good bye.